spring season शुरू होने वाला है और ये सीज़न गार्डनिंग के सारे काम करने के लिए, जैसे कि प्रूनिंग, गुड़ाई, कटिंग, कटिंग से पौधे बनाना, साथ में जो पौधे डॉर्मेंसी में चले गए थे उन्हें इस सीज़न में जगाना। आज के वीडियो में ऐसे ही एक पौधे के बारे में जानेंगे जिसे हमें spring सीज़न में जगाना है। तो उसके लिए क्या-क्या करना है जानेंगे आज के वीडियो में। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो के अंत तक। ऐसी ही तमाम तरह की जानकारियाँ आपको यहाँ मिलती रहती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मेघा और स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में जिसका नाम है Megha's Blossoming Garden. आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। अगर मेरा ये वीडियो आपकी लाइफ में कुछ वैल्यू प्रोवाइड करता है तो आप वीडियो को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। विंटर में डॉर्मेंसी में जाने वाला एक पौधा है jasmine का या मोगरे का, और इसे जगाने का भी समय आ गया है। नई एनर्जी के साथ फिर से फूल खिलाने के लिए सबसे पहले हम इसकी जो लंबी लंबी टहनियाँ हैं उसे कट कर देंगे। उसके बाद हम इसकी सारी पत्तियां कट कर लेंगे पूरी तरह से, एक भी पत्ती हमें इस पर नहीं रखनी है। बिल्कुल झाड़ू जिस तरह से होता है उसी तरह से लंबी लंबी टहनियों पर उसकी पत्तियों को हमें क्लीन करना है ताकि इस पर न्यू न्यू ब्रांचेज आए और हर ब्रांच पर फूल खिले। सारी पत्तियों को कट करने से डरे नहीं क्योंकि पत्ते फिर से आ जाएंगे पूरी तरह से, मतलब कि इसकी हमें हार्ड प्रूनिंग करनी है। ये देखिए, इस तरह से मैंने इसकी पूरी पत्तियां निकाल ली है और इस पर एक भी पत्ती अभी बाकी नहीं है। उसके बाद इसमें हमें अच्छे से गुड़ाई कर देना है ताकि एरिएशन अच्छा हो। एक इंच तक के अच्छे से गुड़ाई करना है। उसके बाद हम इसमें अच्छा सा खाद दे देंगे। तो मैं इसमें एक मुट्ठी गोबर खाद, साथ में रॉक फॉस्फेट और एप्सम सॉल्ट सबका मिक्स इसमें डाल रही हूँ। साथ में इसमें कोई सा भी फंगिसाइड जैसे कि साफ या बेविस्टिन दे सकते हैं।
और एक मुट्ठी नीम खली का भी मिला सकते हैं। ये खाद हम महीने में एक बार महीने की शुरुआत में दे सकते हैं और इसमें कोई सा भी एक लिक्विड फर्टिलाइज़र बदल बदल कर दे सकते हैं हर सात दिन में, जो कि हमें एक बार देना है। फर्टिलाइज़र में आप केले के छिलके का फर्टिलाइज़र या फिर मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र या नीम खली को भी भिगोकर डाल सकते हैं या फिर काउडंग कंपोस्ट टी भी दे सकते हैं। ये हमें बार बार बदल बदल कर देना है ताकि पौधे को जो भी रिक्वायर्ड न्यूट्रिएंट्स है वो सारे मिले और पौधा मजबूत स्ट्रांग हो, उसमें ढेर सारे फूल खिले। एक और चीज़ इस पौधे में करनी है और वो है पानी का स्ट्रेस देना है इस पौधे को। पानी का स्ट्रेस देना यानी कि कुछ दिन तक पौधे को पानी नहीं देना। फिर आप कहेंगे कि पौधे को अगर पानी नहीं दिया जाए तो पौधा मर सकता है, लेकिन आपने अक्सर देखा होगा पौधा अंडर वाटरिंग से नहीं ओवर वाटरिंग से ज़्यादातर मरता है। अगर आप अपने पौधे को आठ से दस दिनों का तनाव देते हैं या उसे पानी नहीं देते हैं तो पौधे सदमे में जा सकते हैं। आठ या दस दिन का मेरा मतलब है कि जब तक आपके गमले का या पॉट का पानी पूरी तरह से सूख न जाए। इसे हम उसी तरह से देख सकते हैं जैसे कि जब हमें भूख लगती है तो जो भी खाना हमारे सामने दिया जाता है उसे हम खा लेते हैं, लेकिन अगर आपका पेट भरा हुआ है और आपको भूख नहीं लगी है तो आपके सामने कितने भी अच्छे पकवान आ जाए तो भी आप उसे नहीं खाते हैं। उसी तरह से हम पौधों को पानी का तनाव देकर मिट्टी में खाद डालकर पौधों को उनका ठोस भोजन देने जा रहे हैं। तो ऐसे समय में पौधे दुगना पोषक तत्वों को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेते हैं, क्योंकि उनको इतने दिनों तक पानी और भोजन से महरूम रखा था, तो अब उसको वो खाने के लिए या अपने अंदर एब्जॉर्ब करने के लिए आतुर होते हैं। तो ये काम भी हमें करना है कि पौधों को वाटर स्ट्रेस देना है। jasmine में पेस्ट का बहुत अटैक होता है तो 15 दिन में एक या दो बार नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं। ये स्प्रे बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस सीज़न में पौधे पर पेस्ट का बहुत अटैक होता है। ऊपर पत्तों पर कुछ दिखाई नहीं देता है, पर नीचे पत्तों पर बहुत ज़्यादा पेस्ट का अटैक होता है, जो कि हमें मालूम ही नहीं पड़ता है। तो जब भी स्प्रे करें तो पत्तों को नीचे से अच्छे से स्प्रे करें, वरना इनकी आबादी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, कंट्रोल के बाहर हो जाती है, बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं ये पेस्ट, और ये हम नीम ऑयल के स्प्रे से कंट्रोल में ला सकते हैं। ये काम अभी करना बहुत ज़रूरी है jasmine पर।
उसे तुरंत अभी कर ले अगर आपने नहीं किया है तो, ताकि ढेर सारे फूल खिले पौधों पर आने वाले सीजन में। तो आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। नोटिफिकेशन को ऑन करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय।